राजस्थान को राजा महाराजाओं के प्रदेश के रूप में जाना जाता है। यहाँ राणा सांगा और महाराणा प्रताप जैसे महान वीरों ने जन्म लिया था। राजस्थान किलों और महलों के लिए प्रसिद्ध है। अजमेर, चित्तौड़गढ़, आमेर और भरतपुर के किलों को देखने के लिए दूर दूर से पर्यटक आते हैं। जयपुर का हवा महल हो या उदयपुर का जल महल, सभी राजस्थान की सुंदरता में चार चाँद लगा देते हैं। राजस्थान के लोग संगीत प्रेमी होते हैं। उनके नृत्य और लोक संगीत को देखकर ऐसा लगता है कि मानो राजस्थान के कण कण में संगीत रचा बसा हो। हाथों में मेहंदी लगाए सितारों से जड़ी रंग बिरंगी घाघरा चोली पहने जब बालाएँ नृत्य करती है तो बहुत खूबसूरत लगती है। उनके साथ सिर पर बड़ी बड़ी पगड़ियाँ पहनकर थिरकते पुरुष भी आकर्षक लगते हैं। बांधनी राजस्थान की परंपरागत कला का अद्भुत नमूना है। इसमें कपड़े को अलग अलग स्थानों पर डोर से बांधा जाता है। बाद में उस कपड़े को रंगा कर उस डोर को खोल देते हैं। डोर खोलते ही सुंदर बूटियों के अथवा लहरियों के नमूने बन जाते हैं। राजस्थानी साड़ियाँ और पगड़ियाँ अधिकतर बांधनी या लहरियों वाले कपड़े से ही बनी होती हैं। इसके अतिरिक्त राजस्थान के लोग कठपुतली बनाने की कला, नक्काशी, कसीदाकारी और लघु चित्रकारी में भी प्रवीण हैं। राजस्थान को रेगिस्तान प्रदेश के रूप में जाना जाता है। ऐसे तो गाय, भैंस और भेड़ सभी यहाँ देखने को मिलते हैं, परंतु ऊँट यहाँ का प्रमुख पशु है। इसे रेगिस्तान का जहाज़ भी कहा जाता है, क्योंकि ऊँट कई दिनों तक बिना खाए पिए रह सकता है। इसके पैर गद्दीदार होते हैं, जिसकी सहायता से यह रेतीले ज़मीन पर आसानी से चल सकता है। प्राचीन काल में राजस्थान के लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए ऊँट का प्रयोग करते थे। आज भी यहाँ कुछ शहरों जैसे जोधपुर, बाड़मेर में ऊँट परिवहन का मुख्य साधन है। राजस्थान के लोग सभी पर्वों को बड़े उत्साह के साथ मनाते हैं। जयपुर में हाथी मेला, गंगौर महोत्सव, तीज महोत्सव तथा शीतला अष्टमी का मेला बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो आप लोग राजस्थान घूमने कब आओगे, कमेंट करो अभी।